Hey guys, welcome back. आज मैं आपके लिए 10 डेज़ डाइट चैलेंज लेके आई हूँ और इसमें एडेड सारे इंग्रेडिएंट्स इजीली अवेलेबल है। साथ में जो रेसिपीज़ मैं आपसे शेयर की हूँ सारे इजी टू प्रिपेयर वाला है और ये एक low cost high protein diet है जो कि परफेक्ट है जल्दी वज़न, इंचेस और belly fat कम करने के लिए। और अगर वज़न, इंचेस घटाने के साथ साथ ग्लोइंग स्किन भी पाना चाहते हैं तो इसे ज़रूर फॉलो करें। 10 दिन के अंदर विजिबल चेंजेस नोटिस करेंगे फॉर श्योर। इसे पीसीओडी और थायराइड वाले भी फॉलो कर सकते हैं। ये डाइट आपको बिल्कुल भी लो या फिर वीक फील नहीं कराएगा। बस खाने का जो पोर्शन है वो आपको अपने हिसाब से लेना है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे फॉलो करना है। सुबह उठ के सबसे पहले खाली पेट में लेना है कप ऑफ हर्बल टी। तो इसे बनाने के लिए 200 ml पानी को गर्म करने के लिए डाल दिया और इसमें हाफ टी स्पून के जैसा कलौंजी सीड डाल दूंगी। इसको ब्लैक क्यूमिन सीड भी बोलते हैं और नाइजेला सीड भी बोलते हैं। And just boil it for two to three minutes and this tea is completely ready. As we all know this tea help us to lose weight and belly fat fast अगर सही डाइट के साथ लिया जाए तो। पर इसको छोड़ के भी इसमें और भी कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि इसमें काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट है, इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करता है, कोलेस्ट्रॉल और डायबिटीज़ को भी नियंत्रण में रखने में मदद करता है। This tea is also good for treating digestive tract condition including gas, constipation and it is also good for those who suffering from asthma, frequent cough, flu और कंजेशन। और इसको छान के पीना है। नेक्स्ट आते हैं ब्रेकफास्ट में। ब्रेकफास्ट में आप ये हेल्दी और टेस्टी वाला स्टफ्ड चिला ले सकते हैं और इसके लिए मैं मूंग दाल छिलका यूज़ कर रही हूँ। यह है ग्रीन मूंग दाल का छिलका जो कि स्प्लिट मूंग दाल भी बोलते हैं इसको। और मैं यहाँ पे 120 ग्राम्स के जैसा ले लिया क्योंकि इसका जो आधा है, आधा मैं सूप में यूज़ करूँगी और आधा चीला बनाने में। तो दोनों ही रेसिपी मैं आपसे आज शेयर करने वाली हूँ। तो इसको अच्छे से वॉश करके एटलीस्ट हाफ एन आवर के लिए इसको सोक करके रखना है या फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हो। फिर इसको अच्छे से अगेन वॉश करके डाल देना है हाफ क्वांटिटी ग्राइंडर में। तो इसको ब्लेंड कर लेना है थोड़ा सा पानी डाल के और थोड़ा सा पिंक सॉल्ट डाल के। ये चीला में आप वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हो अपने पसंद का, पर मैं इसमें कोई वेजिटेबल्स यूज़ नहीं कर रही हूँ। ये मैं प्लेन चीला बनाऊंगी क्योंकि मैं पनीर और वेजिस का स्टफिंग अंदर में डालूंगी। और ये हाई प्रोटीन स्टफ्ड चीला आपको बहुत देर तक फुल रखने में मदद करेगा। ये स्टफ्ड चीला का बेनिफिट मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, आप मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं। तो ये देखो, ये जो चीला का बैटर है बिल्कुल तैयार है। और ये मैं पनीर का भुर्जी बना लिया, तो इसमें थोड़ा कैरेट, ऑनियन, ग्रीन चिली, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर, सॉल्ट और सेवेंटी ग्राम के जैसा पनीर डाल के इसको भुर्जी बना लिया। और ये भुर्जी मैंने हाफ टी स्पून ऑयल से बनाई हूँ। और ये देखिए, ये चीला के लिए भी मैं थोड़ा सा ऑयल ब्रश और कर लिया सेम पैन पे, और ये चीला का बैटर जो है इसको अच्छे से डाल के फैला दिया। तो आप चाहो तो दो चीला भी बना सकते हो, मैं मोटा वाला चीला बना रही हूँ तो एक ही बना रही हूँ। और ये दोनों साइड में अच्छे से पक जाने के बाद जो स्टफिंग है अंदर में डाल दूँगी और ये हमारा डिलीशियस वाला स्टफ्ड पनीर चीला तैयार है। और अगर आपके पास ये वाला स्प्लिट मूंग दाल नहीं है तो आप ग्रीन मूंग दाल भी यूज़ कर सकते हैं ये चीला बनाने में।
और इसके साथ लेना है एक कप ग्रीन टी। डेली अगर ये पनीर का स्टफिंग के साथ अच्छा नहीं लग रहा है तो आप दो एग वाइट्स वेजिटेबल के साथ भुर्जी बना के, स्टफ्ड चीला बना के ले सकते हैं। जो लोग एग्स नहीं खाते, अगर डेली आपको चीला नहीं पसंद आ रहा है तो आप लंच और ब्रेकफास्ट को अल्टरनेट करके भी ले सकते हैं। जिन लोगों को मिल्क टी खाने का आदत है, इसे लेने के आधे घंटे बाद विदाउट शुगर मिल्क टी ले सकते हैं। नेक्स्ट ब्रेकफास्ट के दो घंटे बाद यानी कि मिड मॉर्निंग में आप ये वाला सत्तू ड्रिंक ले सकते हैं और ये ड्रिंक आपके मन और शरीर दोनों को ठंडक देगा और साथ में इसमें कई सारे बेनिफिट्स तो है ही। सबसे पहले ये हमारे एनर्जी लेवल को इंक्रीज़ करते हैं, हमारे बॉडी के टॉक्सिन को फ्लश आउट करते हैं। जिन लोगों को कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम है, पेट साफ होने में मदद करता है। साथ में जिन लोगों को डायबिटीज़ या फिर हाई ब्लड प्रेशर है उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। This drink is also high in fibre and high in protein. It also helps in weight loss if followed properly with the diet plan. तो इसे बनाने के लिए I am using 50 grams of चने का सत्तू। साथ में मैं यहाँ पे कुछ आइस क्यूब्स डाल दिया, आप आइस डाल सकते हो। साथ में नॉर्मल पानी डालना है और वन टीस्पून हनी। मैं यहाँ पे लव साइन वाला आइस डाली हूँ, बहुत ही क्यूट है, ज़रूरी नहीं कि आप भी वही डालो। ब्लेंड करें और थोड़ा सा ग्लास में पिंक सॉल्ट भी डाल सकते हैं। गाइस, सत्तू में इसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स लाइक पोटेशियम और मैग्नीशियम भी रहते हैं। ये ड्रिंक हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और कैलोरी को इफेक्टिव तरीके से बर्न करने में मदद करता है। अरे अरे अरे, ये क्या हो रहा है? ओ अच्छा, इसका मतलब ट्राई करना तो बनता है। तो ब्रेकफास्ट भी हो गया हैवी वाला, जैसे कि थोड़ा सा कार्ब्स, फैट और हाई प्रोटीन के साथ। साथ में ये वाला भी हाई प्रोटीन ड्रिंक है, तो दोपहर को आपको उतना भूख लगने वाला नहीं है। सिंपल आप एक बोल फ्रूट सलाद लो। अगर आप ब्रेकफास्ट और लंच को अल्टरनेट करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हैं। आप कोई भी सीजनल फ्रूट का सलाद ले सकते हैं। लंच और इवनिंग टाइम के बीच में भूख लगता है तो आप बॉयल चना, रोस्टेड चना ले सकते हैं। इवनिंग टाइम पे एक एप्पल, साथ में एक कप ग्रीन टी ले। And the last meal of the day dinner. Dinner में आपको सिंपल दाल सूप ले सकते हैं या फिर एग वाइट सलाद भी ले सकते हैं। एग वाइट सलाद का रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, तो मैं आपसे अभी दाल सूप का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये दाल पम्पकिन सूप बहुत ही फिलिंग वाला सूप है और देख के लगता है सूप, पर ये आपको पूरा रात फुल रखने में मदद करेगा। आप एक बार ट्राई करके देखो, फिर ये वाला डाइट स्टार्ट करो। और इसे बनाने के लिए जो हाफ क्वांटिटी दाल बचा के रखी थी उसको अच्छे से वॉश करके डाल दूंगी और इसमें एक कटोरी भर के पम्पकिन यानी कि कद्दू डाल दूंगी और इसको थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर डाल के सीटी लगा दूंगी। आप ऐसे भी इसको ले सकते हो तड़का लगा के, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा ब्लेंड करके लूँगी तो ये सूप खाने में बहुत बहुत टेस्टी लगेगा। थोड़ा सा sweet, sour and spicy kind of बनेगा। तो इसके लिए मैं हाफ टी स्पून के जैसा ऑयल डाल दिया, बहुत ही कम, उससे भी कम, और इसमें क्रश किया हुआ लहसुन डाल दिया दो तीन, थोड़ा सा ग्रीन चिली डाल दिया और इसको बस कुछ दो तीन सेकंड के लिए सौटे कर लूँगी और ये जो ब्लेंडेड जो सूप का मिक्सचर है इसको डाल दूँगी।
और इसको बॉयल आने के लिए रखूँगी और ये वाला सूप बिल्कुल तैयार हो जाएगा। लास्ट में थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल दे और एकदम अंत में थोड़ा सा लेमन जूस डाल के ये वाला सूप को एंजॉय कीजिए। गाइज़ ये सूप आपको इसीलिए फुल रखेगा क्योंकि दाल में सिर्फ प्रोटीन नहीं होता है, दाल में कार्ब्स भी होते हैं। तो सुबह में जो चीला आप लेंगे उसमें भी कार्ब्स है, ये नो कार्ब्स डाइट नहीं है। तो ये diet fat, carbs, protein, fibre सब मिला के है, सिर्फ प्रोटीन का मात्रा थोड़ा ज़्यादा है। पनीर में भी फैट्स और कार्ब्स होते हैं। फिर भी अगर आप चपाती लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हैं। आप स्टफ़ चीला के बदले में स्टफ़ चपाती ले सकते हैं, पर मल्टीग्रेन आटा से बनाई हुई। And last bed time drink में अगेन एक कप कालौंजी टी ले सकते हैं। पूरा दिन में तीन से चार लीटर पानी पीते रहिए, जंक फूड को अवॉइड करें और थोड़ा सा एक्सरसाइज को इनकॉर्पोरेट करें। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी वीडियोस का अपडेट मिस ना करो। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाएं और स्वस्थ रहें।